भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है। भाइयों बहनों, आज सुबह की सच्ची खबरों में आप सबका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहेंगे, आप हमारे all India anganwadi news channel से जुड़े हैं कि नहीं है, एक बार चेक कर लीजिए। क्या आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है या नहीं। अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा होता है, वहां से आप सब्सक्राइब करके बेल को ऑल पर दबा सकते हैं और अपने चैनल से जुड़ सकते हैं और हमेशा जानकारी आपको समय पर पहुंचती रहेगी। जब भी हम वीडियो डालेंगे आपके फोन में पहुंच जाएगा। तो बात करते हैं आज सुबह के इस वीडियो में सबसे पहले एक मैसेज की, जो कि संतोला देवी बहन है, बस्ती जिले से आती हैं और इन्होंने कहा है कि इनके खाते में जब सबका पैसा आया था तो सात फरवरी को बयासी सौ पचास रुपया आ गया था, क्योंकि ये मिनी वर्कर थी। और साथ ही साथ उनका कहना है कि उनका अभी तेरह फरवरी को फिर से पैसा आया है और वो पांच सौ रुपया है। अब ये पांच सौ रुपया कैसा है जो तेरह तारीख को इनके खाते में आया है, तो ये आप सबसे पूछना चाहते हैं, क्या और भी भाई बहन जो आप सब वीडियो देख रहे हो, क्या कहीं किसी भी जिले में तेरह तारीख को पांच सौ रुपए लगे हैं या इसमें कम या ज्यादा जिसके जितने भी हो, अगर ना हो तब भी आप बता सकते हो, क्योंकि हो सकता है इनका ये प्रोत्साहन वोत्साहन या विभागीय तरह का पैसा ना हो, किसी अन्य मद में कोई पैसा लगा हो, हो सकता है ये बीएलओ वर्कर हो और पांच पांच सौ रुपया महीने के हिसाब से लगा रहे हो या जो हिसाब से उनको लगना चाहिए था। तो क्योंकि बहुत सारी चीजों के मद में पैसे होते हैं और इसीलिए जो है यहां पर कंफर्म करना मुश्किल हो जाता है। तो आप सब चेक करिए क्या किसी का थोड़ा बहुत आया। मुझे उम्मीद है नहीं आया होगा, क्योंकि अगर आया होता तो और भी बहनों के मैसेज आ जाते। फिलहाल के लिए आप जो है अपने जो है इसके लिए चेक कर सकती हैं। बाकी इनका कहना है कि मैं मिनी आंगनबाड़ी हूं और यहां पर उनका बयासी सौ पचास पहले आ गया था, पांच सौ तेरह तारीख को फिर से आया। अभी इनको पता नहीं है पैसा कौन सा है। इधर बात करते हैं दिल्ली स्टेट आंगनबाड़ी वर्कर यूनियन के बारे में, तो दिल्ली की जो बहनें हैं वो टोटल की टोटल अभी भी धरने पर बैठी हुई हैं। और बहनों के संबंध में आपको बताना चाहेंगे एक बहुत ही बड़ी कड़वी सच्चाई कि दिल्ली पुलिस का रवैया कैसा है हमारी बहनों के प्रति, तो बहुत ही गंदा रहा। तो वहां पर आंगनबाड़ी बहनों ने दिल्ली पुलिस कार्मिकों का जो सच है, बहनों ने रो रो करके बताया है। कल शाम को ही ये वीडियो मैंने अपने सुधांशू पटेल चैनल पर अपलोड कर दिया था। इधर बात करते हैं, यहां पर देखिएगा एक और वीडियो आप लोगों को दिया था कि आम आदमी पार्टी के कार्यालय के सामने आंगनबाड़ी बहनों का हल्ला बोल जो कार्यक्रम है दिल्ली में वो शुरू हो चुका है। अब वो जहां जहां आदमी पार्टी के कार्यालय हैं वहां पर जा जा करके बहनें जो है उसका जो है भंडाफोड़ कर रही हैं। जो है केजरीवाल बनाम फर्जीवाल जो भी जिस तरह से बहनें संबोधित कर रही हैं, तो वहां पर वो सच्चाई और उनका जो है आईना जो है वो जनता को दिखाया जा रहा है। इधर बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो बहनें हैं, जैसे अनीता बहन आजमगढ़ से आती हैं, इन्होंने अपने वहां से मेहंदी वाला जो कार्यक्रम था मतदाता जागरूकता को लेकर के, तो वो वहां पर उन्होंने मनाया है। इसमें उन्होंने लिखा है कि भाई हमारे यहाँ एक दिवसीय प्रशिक्षण ब्लॉक संसाधन केंद्र पर हुआ है, मतदान में जागरूकता फैलाने के लिए हाथों में मेहंदी लगाई गई है। साथ ही बहन ने लिखा है कि प्रशिक्षण के प्रशिक्षण में केवल एक समोसा और एक जो है लड्डू ही मिला था और बीआरसी वाले सब पैसे जो है बचा लिए हैं। तो इस तरह से चीजें आप देख सकते हो। इधर बात करते हैं, यहां पर एक और मैसेज आया है, निधि सिंह बहन आती है हमारी लखनऊ से और उनका कहना है कि उनके साथ में अभी एक फ्रॉडगिरी होने से वो बच गई हैं, तो आप सब भी कृपया सावधान रहें। इनका कहना है कि यहां पर उन्होंने लिखा कि भैया जी नमस्ते, आपके माध्यम से जो है मैं सभी बहनों को सावधान करती हूं कि मेरे पास जो है यहां पर दूर का रिश्तेदार जो है बनकर के किसी ने जो है यहां पर फोन किया और आश्चर्य की बात यह है कि मेरे रिश्तेदार का नाम भी जो है वो बता रहा था। उसने मुझसे पेटीएम चलाने के बारे में पूछा और एटीएम की फोटो खींच करके भेजने के लिए कहा और यही सब चीजें हैं। और उन्होंने कहा कि मेरे दोस्त ने जो है वहां पर उधार पैसा लिया है, उसे तुम्हारे खाते से भिजवा दे रहे हैं, फिर आप मेरे पास जो है बाद में भेज देना। मैंने जो है उस समय मैंने जो है उसका बहाना कर दिया, ऐसे कह के जो उन्होंने वहां पर फिर टाल दिया और शाम तक जो जो है उनसे फिर अपनी बहन से संपर्क किया जिनको वो अपना करीबी बता रहा था, हमारे जो रिश्तेदार को, ऐसा बहन ने कहा। तो अपने उन रिश्तेदारों से बात की और पता चला कि वो फ्रॉडगिरी वाला था। तो इस तरह से जो है कहते हैं। अब बहन सोच रही होंगी कि आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कैसे पता चल जाता है कि फलाने के जो है रिश्तेदार कौन है। तो देखो वो ऐसे पता चल जाता है क्योंकि आप देखते हो ना, फेसबुक है, तमाम सोशल मीडिया आप चला रही हैं, यूज कर रही हैं, वहां पर आप सब पोस्टें डालती हैं अपने साथ अपनी, आप उसमें ऑटोमेटिक लोग लिख देते हैं हमारी मौसी है, हमारे फूफा है, हमारी बुआ है, ये हमारे वो हैं, ऐसे करके लोग लिखते रहते हैं। तो सोशल मीडिया से जानकारी लीक हो जाती है और उनका दुरुपयोग फिर जो है यहां पर फ्रॉडगिरी में वो लोग कर लेते हैं। आपके जो है यहां पर रिश्तेदार बनकर, आपके हमदर्द, आपके दोस्त, रिश्तेदार, यार बनकर, सब बनकर के जो है आपको ठगी का शिकार बनाते हैं। तो कृपया सावधान रहें और पैसे वैसे देने से पहले अपने रिश्तेदारों से फेस टू फेस बात करें। और मेरा तो मानना यह है कि ऑनलाइन आप भेजो ही मत। सबसे बढ़िया अगर किसी रिश्तेदार को जरूरत भी पड़े या कोई किसी को भी, तो उससे बोलो डायरेक्ट आकर के हाथ टू हाथ जो ले जाओ, उनको बोलो कि हम ये चलाते नहीं, हमारे पास भेजने के लिए कुछ है नहीं, हमको पता ही नहीं, हम ये कुछ नहीं जानते, आपको भैया पैसे जरूरत है, आप कोई भी हो, आप हमारे घर आइए, और घर आएंगे तो भांडाफोड़ होगा। तो ये चीजें हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सजग रहिए। खैर अब बात करते हैं, किरण बहन आती हैं जो कि सीतामढ़ी से, और उन्होंने अपने वहां से एक जानकारी भेजी बिहार राज्य यूनियन के द्वारा। तो बिहार राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन सीतामढ़ी के सभी प्रखंड सचिव एवं कोषाध्यक्षों ने अपने अपने प्रखंडों में 14 फरवरी से चलने वाले चरणबद्ध आंदोलन को आज 14 फरवरी 2022 से आगाज उसका किया है, जिसमें सेविका सहायिका बहनों ने यहां पर अपने हाथों पर जो है काली पट्टी बांध करके आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन किया है और सरकार के कार्यों का विरोध किया है। तो आपको बता दें 21 फरवरी को बाल विकास परियोजना कार्यालय पर बहनों का जो है धरना होगा मांग पत्र सौंपेंगी बहनें और हमारा मांग पत्र सरकार तक पहुंच पाए। और जो है 8 मार्च को जिला प्रोग्राम कार्यालय सीतामढ़ी के समक्ष धरना प्रदर्शन किया जाएगा। सरकार नहीं मानी तो बिहार राज्य आंगनबाड़ी संयुक्त संघर्ष समिति द्वारा विधानसभा के गेट पर धरना प्रदर्शन और विधानसभा का घेराव भी किया जाएगा, जिसमें जिले के सभी प्रखंड कमेटी का सहयोग अति आवश्यक है। और इसके बारे में यहां पर जो जानकारी निकल के आ रही है, तो बिहार में आप देख सकते हो बहनों ने आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन तो किया है, लेकिन विरोध में अपने हाथों पर बहनों ने जो है काली पट्टियां बांध रखी हैं और बहुत सारी फोटो बहन ने भेजी थी। भाइयों बहनों, अब चलते हैं अगली खबर पर आते हैं। लक्ष्य सूची के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। कल शाम को जो प्री प्राइमरी से जुड़ा हुआ आदेश आपको मैंने दिया था, उसका ही थोड़ा भाग जो रह गया था वो आपको दिखाना चाहेंगे। तो बाल वाटिका जो आयु है पांच से छह वर्ष, उसमें मौखिक भाषा के रूप में दोस्तों और शिक्षकों से बात करना, समझ के साथ जो है तुकांत या कविताएं गाना, ये चीजें जो है बच्चों को मौखिक भाषा के रूप में सिखानी है। साथ ही पढ़ना भी बच्चों को सिखाना है, जिसमें किताबों को देखना और चित्रों की मदद से कहानी पढ़ने का प्रयास करना, ये बच्चों को सिखाना है। कौन से आयु वर्ग के? पांच से छह वर्ष वाले। अब कुछ जो है परिचित दोहराए गए शब्दों को पहचानने और इंगित करने की शुरुआत करना, दृष्टि शब्दों या खाद्य कंटेनर या रैपर पर छपे जो शब्द हैं उन पर। फिर बात करते हैं पढ़ने में अक्षरों और संगत ध्वनियों को पहचानना सिखाना है। कम से कम दो अक्षर वाले सरल जो शब्द हैं उनको पढ़ना सिखाना है अपने बच्चों को, आंगनबाड़ी बहनों जो पांच से छह वर्ष के हैं। मैंने आपको कल भी कहा था कि जो आपके बच्चे हैं उनको कम से कम दो शब्दों से मिलकर जो अक्षर बनते हैं सरल वाले, वो बच्चों को जो है सिखा देने हैं, ताकि कक्षा एक में जब जाए तो उनको इतना आना चाहिए। फिर लिखा हुआ है लेखन, क्योंकि ये लक्ष्य दिए गए हैं ना। अब बात करते हैं लेखन, तो खेल के दौरान पहचान वाले जो अक्षर हैं उनको लिखने का प्रयास भी करना है। आत्म व्यक्ति जो है अभिव्यक्ति के लिए पेंसिल घसीटना या चित्र बनाना भी बच्चों को सिखाना है। देखो बच्चा भले ही ना बना पाए वो एक अलग बात है, लेकिन बच्चे को पेंसिल थमाओ और वो भले जो चीलम बाटा कुछ भी बनाए उसको बनाने दीजिए, क्योंकि वो धीरे धीरे तो जो सीखेगा, कुछ ना कुछ बनाएगा। उससे बोलो जो है आप जो है गोला बनाओ यानी अंडा बनाओ, तो वो बनाएगा धीरे धीरे, नहीं गोल बना पाएगा धीरे धीरे और अच्छा बनाएगा। यानी जब पेंसिल पकड़ेगा, पहले पकड़ना सीखेगा तभी तो लिखना सीखेगा। तो ऐसे चीजें हैं। पेंसिल को ठीक से पकड़ना और पहचानने योग्य अक्षर बनाने के लिए उसका उपयोग करना, जैसे जीरो बनाना है तो ऐसे घुमाना, ऐसे करके बच्चों को आपको जो है सारी चीजें बतानी होंगी। फिर देखो अपने नाम के पहले शब्द को पहचानना और लिखना, ये चीजें जो है सिखानी होंगी। तो जो बच्चे का मान लो नाम है उसका पहला अक्षर बच्चे को कम से कम सिखा दो और पहचानना सिखा दो। संख्यात्मक देखो यहां पर फिर बच्चों को क्या सिखाना है, संख्यात्मक में वस्तुओं की गिनती है और कक्षा जो वस्तुओं की गिनती और 10 तक संख्याओं से सह संबंध स्थापित करना सिखाना है। 10 तक के अंकों को पहचानना और पढ़ना सिखाना है। वस्तुओं की संख्या के संदर्भ में दो समूहों की तुलना करना और अधिक और कम या बराबर आदि जैसे शब्दों का प्रयोग करना। मान लो आपने बच्चे को कुछ वस्तुएं दिखाई या दी, अब उसमें पूछो कि यहां पर यह समूह में किसमें कितने हैं, किसमें कम है, किसमें ज्यादा है, किसमें बराबर है, किसमें जो है कितने, ऐसे करके बच्चों को जो है पढ़ाना सिखाना है ये चीजें। अब एक क्रम में घटनाओं की संख्या, वस्तुओं की और आकृतियों की और घटनाओं को व्यवस्थित करना, ये चीजें सिखानी है। फिर है आपका पांचवा, वस्तुओं को उनकी अवलोकनीय विशेषताओं के आधार पर वर्गीकृत करना है और वर्गीकरण के मानदंड का संचार भी करना है। साथ ही छठा है अपने आसपास की विभिन्न जो वस्तुएं हैं उनके संदर्भ में तुलनात्मक शब्दों का उपयोग करना है, जैसे लंबे, सबसे लंबे और सबसे छोटे और जो है उससे अधिक और हल्के, ऐसी चीजों के बारे में बच्चों को जानकारी देनी है। फिर देखिएगा यहां पर, फिर बात करते हैं कक्षा एक आयु वर्ग वाले जो हैं उनको जो है किस कदर तैयार किया जाएगा जिनकी उम्र छह से सात वर्ष की है। आंगनबाड़ी तक जो है वो छह वर्ष तक ही है, ठीक, तीन से छह वर्ष के, बाकी जो है छह से सात वाले वो कक्षा एक के बच्चे, उनके लिए मौखिक भाषा में है अपनी आवश्यकताओं, परिवेश के बारे में दोस्तों और कक्षा शिक्षक के साथ बातचीत करना, कक्षा में उपलब्ध प्रिंट सामग्री और इसके विषय पर जो है बात करना, कविताओं गीतों को एक्शन के साथ सुनाना, साथ ही साथ जो है यानी एक्शन का मतलब भावनाएं अपने अंदर से आए, जैसे अगर बच्चा कुछ करे, जैसे मान लो कुछ चीजें कहते हैं ना, तो बोलने के साथ साथ कुछ जो है वहां पर एक्टिविटी भी होनी चाहिए उसके अंदर से। बा-, बाकी देखिए पढ़ने में क्या है, कहानी कहने के सत्र के दौरान सक्रिय रूप से भाग लेना तथा कहानी सत्र के दौरान और बाद में सवालों का जो जवाब है वो देना, साथ ही कठपुतलियों और अन्य सामग्रियों के साथ में परिचित कहानियों का अभिनय करना बच्चों को सिखाना है। और दूसरा है वर्तनी के साथ शब्द लिखने के लिए ध्वनि प्रतीक का उपयोग करना सिखाना है और आयु उपयुक्त अज्ञात जो पाठ में कम से कम चार या पांच जो सरल शब्द हैं उनमें छोटे छोटे वाक्य बच्चों को पढ़ना भी सिखाना है। उसके बाद में जो है कक्षा एक वाले उनके लिए फिर जो है लेखन की बात आती है और लेखन में क्या है, लेखन में दिया गया है कि परिचित संदर्भों, कहानी, कविता, पर्यावरण संबंधी जो प्रिंट है, वो जो आकृतियां टाइप की छपी होती हैं उनमें प्रयोग होने वाले शब्दों में मात्राओं के साथ परिचित जो है उनको कराना है। और फिर लेखन, ड्राइंग और या फिर चीजों को अर्थ देना और अपने कर्तव्य पत्र वगैरह में, सॉरी कार्य पत्र और बधाई संदेश मित्रों आदि पर अपना नाम लिखना, यानी वही लेटर चिट्ठी विट्ठी वाला जो आइटम है ना वो सब ऐसे बनाना और पहचानने योग्य या अन्य लोगों से मेल खाते हो उसके बारे में जानकारी देना। संख्यात्मक रूप से बच्चों को कक्षा एक वालों को क्या-क्या तैयार करना है, बीस तक वस्तुओं की जो है गिनती करना, निन्यानवे तक की संख्या पढ़ना और लिखना, दैनिक जीवन स्थितियों में नौ तक संख्याओं के जोड़ और घटाव का उपयोग करना। तो देखो 20 तक की वस्तुओं की गिनती है। अब वस्तुओं में जिस जिस तरह की आप उनको सिखाना चाहें, अपने चारों ओर जो है यहाँ पर थ्री आकृतियों, ठोस आकृतियों के भौतिक गुणों का अवलोकन और वर्णन करना, जैसे गोल, समतल सतह और कोने हैं और किनारे हैं, इनके बारे में, जैसे मान लो वो कोना है, ये किनारा है, इस चीजों को सब सिखाना है। शब्दों की पहचान, भंडारण उनके जो है दिमाग में, मस्तिष्क में करना है। आगे गैर मानक गैर समान इकाई जैसे हाथ की लंबाई, पैर की लंबाई, उंगलियां आदि का उपयोग, लंबाई का अनुमान लगाना, पुष्टि करना, गैर मानक इकाई जैसे कप, चम्मच, मग आदि का उपयोग करना, इनकी क्षमता रखना। ठीक, अब आकार और संख्याओं का उपयोग करके छोटी कविताओं और कहानियों का निर्माण करना, पाठ करना, ये चीजें हैं। फिर बात करते हैं कक्षा दो वाले बच्चों पर आते हैं। कक्षा दो वाले जो बच्चे हैं उनकी उम्र होती है सात से आठ वर्ष की। अब इनको मौखिक भाषा के रूप में कक्षा में उपलब्ध प्रिंट सामग्री के बारे में बात करना और प्रश्न पूछने के लिए बातचीत में संलग्न होना और दूसरों से सुनना भी, साथ ही गीत कविताएं सुनना और कहानी कविताएं प्रिंट आदि में होने वाली परिचित शब्दों को दोहराना, ये चीजें जो है मौखिक भाषा के रूप में बच्चों को सीखनी है। देखो सबसे तेजी से जो विकास है वो इन्हीं अवस्थाओं में होता है, ये आप याद रखना। बच्चा बहुत कुछ सीखता है, बाहरी वातावरण में भी सब कुछ सीखता है, लोगों के शब्द जो है सीखता है, जैसी जो लोग भाषा बोलते हैं वो सब बच्चा जो है सीखता है। इसलिए जो बच्चा अगर पैदा हो जाए कहीं, अगर उसको उठा करके किसी दूसरे समाज में आप उसको छोड़ दो, दूसरे लोगों को दे दो जहां पर उनका माहौल वहां की जो पैदाइश से अलग हो, तो बच्चा जहां जिस माहौल में रहेगा, जो सीखेगा अपने आसपास के परिवेश से, वैसा ही बन जाएगा। और इसीलिए कहते हैं ना माहौल अच्छा होना चाहिए। इसलिए काफी लोग जो है गांव से छोड़ करके शहरों में भाग जाते हैं। वो क्यों? क्योंकि उनको लगता है गांव का माहौल अच्छा नहीं है। लेकिन तब था जब था तब, लेकिन अब सब बदल गया है। अब गांव में बहुत कुछ बेहतर है। गांव में जो है क्या बेहतर है, एक तो वातावरण बेहतर है, वो शहर वाले कभी नहीं दे सकते। जो एक गांव में स्वच्छ वायु जो है पूरा वातावरण मिलता है वो आपको शहरों में नहीं मिलेगा। आप भले ही कितना भी अच्छा शहर ढूंढ लीजिए, पॉल्यूशन आपको बहुत भर के मिलेगा। ये चीजें बच्चे के जो है विकास में शारीरिक रूप से जो है बाधक बनती हैं। तो आप लोगों को इसके बारे में भी सोचना चाहिए। गांव इन्हीं चीजों में बेस्ट है। बाकी गांव में पहले क्या था कि बच्चे जो है उनके एक लक्ष्य निर्धारित नहीं था, माँ बाप भी बेचारे जो परेशान होते थे। क्यों? क्योंकि उनके पास देखो उचित संसाधन नहीं है और वो अपनी जिम्मेदारियों से ही जो आगे नहीं बढ़ पाते थे। तो बच्चों को क्या ध्यान देते हैं, तो बच्चे स्वयं से अगर ध्यान देते हैं तो वो और आगे निकल जाते हैं। लेकिन अब सब बदल गया है, अब सब कुछ ठीक है, परिस्थितियां ठीक है, बच्चों पर जो है यहाँ पर प्रेशर बनता है और बच्चे वैसे भी उतना नहीं खेलते हैं। लेकिन अब मोबाइल का जमाना आ गया, बच्चे ज्यादातर इसमें बिजी रहते हैं, तो उनका जो शारीरिक विकास है वो कमजोर हो रहा है। तो देखो शारीरिक रूप से मजबूत होना बहुत जरूरी है। शिक्षा केवल एक तरह से नहीं मिलती, हर तरह से जो है ग्रहण करनी चाहिए। आगे देखिएगा पढ़ना, बच्चों के साहित्य पाठ्य पुस्तक और कहानी, इनको पढ़ना, वर्णन करना और फिर इनसे बताना इसके बारे में, किसी दिए गए शब्द के अक्षरों से नए शब्द बनाना, आयु उपयुक्त अज्ञात पाठ से उचित गति और स्पष्टता के साथ शब्दों के आठ से दस वाक्यों को पढ़ना, लगभग पैंतालीस से साठ शब्द प्रति मिनट के दर से सही ढंग से बच्चे पढ़ना जानते हो। लेखन के संबंध में स्वयं को जो यहाँ पर व्यक्त करते हुए छोटे सरल वाक्यों को सही ढंग से लिखना, संज्ञा शब्द, क्रिया शब्द और विराम चिन्हों का पहचानना, संख्यात्मक नौ सौ निन्यानवे तक संख्या पढ़ना लिखना, निन्यानवे तक की संख्याओं को जोड़ना घटाना, दैनिक जीवन में परिस्थितियों में निन्यानवे तक की वस्तुओं का योग करना, गुणा और जोड़ को समान वितरण बंटवारे के रूप में गुणा करना और दो तीन चार का जो है गुणन, तथ्यों तालिकाओं का निर्धारण करना, गैर मानक इकाई जैसे रॉड, पेंसिल, धागा, कप, चम्मच, मग आदि का उपयोग करके लंबाई, दूरी, क्षमता का अनुमान लगाना और मापन और सरल संतुलन का उपयोग करके वजन की तुलना करना, आयत, त्रिभुज, दंड, अंडाकार आदि जैसी जो है यहाँ पर टू आकृतियों को पहचान करना और उनका वर्णन करना, दूर पास, अंदर बाहर, नीचे बाएं दाएं, ये सब कुछ जो आगे पीछे सब जो है बच्चों को ये शब्दावलियां सिखाना। जैसे क्या जो वो बेटा क्या है जो कुछ दूर रख दो, बोलो बेटा वो वो ये दूर रखी है और पास कुछ चीजें वो ये पास में है, ऐसे करके बच्चों को चीजें सिखानी है। शब्दों का जो है वहां पर शब्द एक अपने आप में देखो शब्द होते हैं, लेकिन उसको भौतिक रूप से बच्चों को बताना है ना, ये इसको ये चीज कहेंगे, वो करके भी दिखाना है ताकि उसको पता चले। अब आगे देखिए फिर कक्षा तीन से जो है यहाँ पर कक्षा तीन आती है, उसमें आयु वर्ग आठ से नौ वर्ष के हैं। अब इनके लिए मौखिक भाषा लिखी गई है, तो देखो इस पर हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि ये आंगनबाड़ी बहनों आप सबके कोर्स से बाहर है। आपका पूरा केवल कितना है, प्री प्राइमरी, और प्री प्राइमरी में कक्षा दो तक के लिए ही है, तो आपका दो तक मैंने बता दिया, अब तीसरा वाला की आवश्यकता नहीं है, अब ये अपना आगे का है। तो बाकी आप कक्षा दो तक के लिए फोकस इसलिए करें क्योंकि आपको पता होना चाहिए कक्षा एक और दो के लिए आपको बच्चों को अपने तैयार करना है और वो उनको वहां क्या सिखाया जाएगा उसके लिए आप कितना अच्छा बच्चों को सिखाएं ये आपको सोचना है। इसलिए मैंने कक्षा दो तक का आपको प्री प्राइमरी का टोटल बता दिया। द्रौपदी देवी बहन आती है महाराजगंज से, उन्होंने एक फोटो भेजी थी, और ये है सुखदेवी वर्मा महाराजगंज से, उन्होंने फोटो भेजी थी, और ये है मिथिलेश बहन मुरादाबाद से, उन्होंने फोटो भेजी थी मतदान वगैरह केंद्र से, और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरह से हमारे पास कुछ तस्वीरें भी थी। और सुनीता बहन आती मिर्जापुर से, उनके वहां पर भी मेहंदी वाला कार्यक्रम ये किया गया है, तो उन्होंने भी फोटो भेजी है। तो आज के लिए हम इतने ही रखते हैं और आपको अगले वीडियो में भाइयों बहनों फिर मिलेंगे।